Hundred percent effective hair pack रूखे सूखे झड़ते बेजान बालों में भी जान डाल देंगे, ज़रूर सुने। एक, फ्रेश एलोवेरा लें, फिर उसका जेल निकालें और मिक्सी में पीस लें। इसमें दो चम्मच नारियल का तेल डालें और मिक्स कर लें। फिर पाँच मिनट तक अच्छे से सर की मालिश करें और पूरे बालों में अच्छे से मालिश कर लें। ऐसा करने से बाल घने और पतले बाल मोटे होंगे। आपको ये पैक बहुत पसंद आएगा, ज़रूर अप्लाई कीजिए। बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है, इसलिए ये पैक आप ज़रूर लगाएं। घर का एलोवेरा ही काम में लें, बाहर का जो मार्केट का जेल होता है उसको कम काम लें और जो घर पे एलोवेरा लगा हुआ होता है ना, उसका ही जेल बनाकर काम में लें। दो, दो एक चम्मच कलौंजी और एक चम्मच मेथी दाना, इनको थोड़े से पा-, पानी में रात भर के लिए भिगो देना है। ज़्यादा पानी में नहीं, बिल्कुल थोड़े से पानी में भिगोए। फिर अगली सुबह इनको चार चम्मच दही डालकर बारीक सा पेस्ट तैयार कर लें। फिर तीस मिनट बाद में धो लें। ऐसा करने से आपके बाल झड़ना बंद हो जाएंगे, बालों की लंबाई बढ़ेगी और बालों में शाइनिंग आएगी। तो ये भी आप ज़रूर अपनाएं ये टिप्स। ध्यान रखें, जब भी आप हेयर पैक लगाएं तो ये ध्यान रखें कि बालों में पहले ऑयल ना लगा हो। अगर बालों में ऑयल लगा हो तो पैक ज़्यादा फ़ायदा नहीं करता है, इसलिए जब भी आप हेयर पैक लगाएं बालों पर तो पहले ऑयल बिल्कुल ना लगाएं और हेयर पैक तभी लगाएं जब बिना ऑयल के बाल हों, तब बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है। तीन, एक कटोरी में दही लें, फिर उसमें एक अंडा डाल दें। अब अंडे को और दही को अच्छे से मिक्स कर लें और अपने बालों पर लगा लें। फिर बीस मिनट बाद में बालों को धो लें। ऐसा करने से बालों को प्रोटीन मिलेगा, बाल झड़ने नहीं, झड़ेंगे नहीं और बाल घने और ल-, और लंबे होंगे। नंबर चार, दो चम्मच मेथी दाना लें, फिर दाना मेथी को कूट लें और उसके बाद उसमें एक कप नारियल का तेल मिलाएं। फिर उसको एक कढ़ाई में गर्म होने के लिए रख दें। दोनों चीज़ों को अच्छे से एक से दो मिनट तक गर्म होने दें, फिर ठंडा कर लें। बाद में इस तेल को छान लें, फिर एक बोतल में भर लें। इसके बाद हफ्ते में तीन दिन इस तेल से हल्के हल्के हाथों से सर की मालिश करें। ऐसा करने से आपके बाल झड़ना बंद हो जाएंगे, बाल मोटे और लंबे और घने होंगे, साथ ही जल्दी से सफ़ेद नहीं होंगे। तो आप ये तेल ज़रूर लगाएं और हफ्ते में तीन दिन ये तेल से हल्की हल्की मालिश करें, पूरे बालों में लगाएं। पाँच, दो चुकंदर लें और उनको पानी में उबालें। जब चुकंदर अच्छे से उबल जाए तो पानी को ठंडा होने के लिए रख दें। फिर उस पानी को अपने सर पर, बालों पर लगाएं। हल्के हल्के हाथों से मालिश करें। इससे आपके बाल झड़ना बिल्कुल बंद हो जाएंगे और अगर आपके डैंड्रफ है तो वो भी सही हो जाएगा। तो ये उपाय आप ज़रूर अपनाएं, आपको बहुत फ़ायदा मिलने वाला है। आप एक बार ये टिप्स अपनाएं, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। तो आप एक बार ज़रूर आजमाएं ये। हमारी यह वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर बताएं। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।